आप साथ सौगत आपका एक नई वीडियो में आपके बताने वालों सेक्यरिटी के बारे में सेक्यरिटी जॉप स्केरिटी लाइसेंस कैसे आप अपलाई कर सकते हो और क्या क्या स्टेप्स होते हैं क्या कौन से सर्टिफिकेशन आपको चाहिए होती है तो बने लिए इस सक्टों स्क्रीन पर यह मेरी सर्टिफिकेशन है तो जब आप सेक्यूरिटी के लाइसेंस का प्रोसेस स्टार्ट करोगे सबसे पहला को इस चाहिए होती इसकी कॉस्ट रोटी है आरांड 150-160 डॉलर आप जैसे यह सर्टिफिकेशन लोगे तो फिर जिससे भी आप सर्टिफिक हो जाते हो सेक्यूरिटी का लाइसेंस की डेट बुक करने के लिए और उसको देने के लिए अब वो टीसे नमबर जब भी आप यह सर्टिफिकेशन ले लोगे इसके दस दिन के अंदर आपको वो टीसे नमबर कभी भी मिल जाता है जैसे आपको इस वेब साइट पर जाना ह हो गये तो अगर आपका एक्जाम क्लियर हो जाता है तो विदिन टेंद आपका डिजिटल एक डिजिटल यह स्क्योरिटी लाइसेंस आपकी मेल पहा जाएगा आप उसको डाउनलोड कर सकते हो और फिर बस आप सेक्योरिटी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो सो यह ज में से आपके 62 मार्क्स आने चाहिए तो आप क्लियर हो जाओगे एक्जाम को अगर उससे कम आएंगे तो फिर आपको री अटेंब देना पड़ेगा अब जो एक्जाम के फीस होती है वह अराउंड होती है है 40 डॉलर्स 39 या 40 डॉलर्स होती है तो टोटल अभी खर्चा होगे आपका 160 डॉलर्स ट्रेनिंग सर्टिफिकेशन जो थी वह उसके लिए 40 डॉलर्स आपके एक्जाम बुकिंग फी होती है और जब आपका एक्जाम क्लियर हो जाता है तो आपको लाइसेंस चाहिए अप्ला करना है तो यह एक ब्रेक इवन था फिर जैसी आपका लाइसेंस आ जाता है अब बहुत सारी सिक्यूरिटी की कंपनीज है ऑश्वा के इंदर अगर में बताता हूं जैसे कि पहली है पैरागॉन है फिर सीडियन प्रोटेक्शन है फिर अपनी एक सिक्यूरी गार्ड करके है सब्सक्राइब करके है तो बहुत सारी कंपनीज है आप डारेक्ली उनकी वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हो वरना इंडीड वह पर आप सेक्यूरिटी कीवर्ड लिखकर और जो भी आपकी लुकेशन है वो टाइप करके आप जॉब सर्च करो और जैसी आपको तो बस लाइक करिये सब्सक्राइब करिये मिलते है नेक्स वीडियो ने